Hello friend, welcome back my YouTube channel technical Shiva number one देख रहे हैं। तो फ्रेंड, आज राजस्थान और दिल्ली का मैच है, आईपीएल का ग्यारहवां मैच। तो फ्रेंड, आज की टीम आप कैसे बनाओगे जिससे ग्रैंड लीग पे अच्छी रैंक हासिल कर सको, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं मैच स्टेट की, हेड टू हेड परफॉर्मेंस बात कर लेते हैं। टोटल मैचेस टेन मैचेस हुए हैं दोनों के बीच, जिसपे राजस्थान ने तीन और डीसी ने सात मैच जीता है। लेकिन अभी रिसेंट पे देखा जाए तो राजस्थान काफ़ी स्ट्रांग है, क्योंकि डीसी के मेन जो हैं प्लेयर्स वो नहीं हैं, ठीक है। और रिसेंट रिकॉर्ड की भी बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखोगे डीसी और दिल्ली के बीच जब मैच हुआ था तो यहाँ पे कितने मैचेस कौन विन किया हुआ है, तो ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे लास्ट के फाइव मैच की बात करें तो दो डीसी ने जीता हुआ है और तीन दिल्ली ने जीता हुआ है। तो एक काफ़ी अच्छा मैच होता है दोनों के बीच, रन अच्छे बनते हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे जो मैच होगा वो कहाँ मैच होगा आपको बता दूँ, ये मैच होने वाला है गुवाहाटी में, बरसापारा क्रिकेट स्टेडियम, ठीक है। तो ये बैटिंग के लिए बहुत ही बेस्ट पिच रहती है और यहाँ पे स्पिनर को ज़्यादा अच्छा एडवांटेज रहता है, ठीक है। ओवरकास्ट कंडीशन रहेंगी, आप देखोगे 174 एवरेज लास्ट के फाइव मैचेस का गया है, जिसका एवरेज स्कोर 174 का है, जिसपे पेसर ने 21 मैचेस लिए हैं और वहीं पे स्पिनर ने 26, मतलब कि दे, ए, आप देखोगे कि लास्ट के फाइव मैचेस मतलब हंड्रेड विकेट होते हैं, तो हंड्रेड विकेट का रेशियो जो है फोर पॉइंट सेवन का है। मतलब कि आप यहाँ पे पर मैच आप देखोगे 4.7 का रेशियो हो गया है, मतलब कि दोनों टीमों के दो या तीन विकेट ही गिर रहे हैं। तो एक हाई स्कोरिंग मैच है और विकेट कम गिर रहे हैं, जिसे विकेट भी मिल रहा है वो विकेट किसे मिल रहा है, उसे ज़्यादातर स्पिनर को सेकंड इनिंग में मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों टीमों के रिसेंट परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हो। यहाँ पे राजस्थान का देख लो रिसेंट परफॉर्मेंस, लास्ट के फाइव मैचेस पे दो मैचेस जीता हुआ है। वहीं पे दिल्ली भी आप देख सकते हो लास्ट के पाँच मैचेस पे तीन मैच जीता हुआ है, ठीक है। तो आइए अब टीम बना लेते हैं कि अब हाई स्कोरिंग मैच होगा तो आपकी टीम कैसे रहने वाली है। जॉस बटलर, संजू सैमसन एक अच्छे ट्रम्प साबित होंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन के स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग पे सेव ऑप्शन रहेंगे। एस खान ये बैटिंग है फिफ्थ डाउन सिक्स डाउन करने आएंगे तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। ए पोरल हैं, उसके बाद ए पोरल भी एक अच्छे साबित होंगे। आप देख लीजिएगा कि यदि वो ये टॉप थ्री फोर पे मेंशन होते हैं तो एक ट्रम्प साबित हो सकते हैं। डेविड वार्नर है, पृथ्वी शाह लगातार बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस कर रहे हैं, लेकिन शायद आज कमबैक कर सकते हैं, तो इन्हें आप जरूर ग्रैंड लीग पे पिक करिए, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया है। यदि फर्स्ट बैटिंग आती है, सेकंड बैटिंग, तो हम इन्हें जरूर पिक करेंगे। हेटमायर है, फर्स्ट बैटिंग के लिए ट्रम्प कार्ड रहेंगे। पडिक्कल काफ़ी कम लोग ने इन्हें ध्यान दिया, लेकिन एक टेक्निकल बल्लेबाज हैं और यदि फर्स्ट बैटिंग आती है तो ज़रूर हमें इन्हें लेने वाले हैं। रासो एक ट्रम्प साथ साबित हो सकते हैं, बैटिंग पिच में बहुत ही अच्छी धमाल कर जाते हैं, लेकिन यहाँ पे है स्पिन और जहाँ पे स्पिन और टर्न होता है वहाँ पे ये अच्छा नहीं खेल पाते, इसलिए रासो को हमने ड्रॉप किया हुआ है। ठीक है, किसी में मैंने रासो को कम बैक करूँगा और अदर प्लेयर्स को ड्रॉप करने वाला हूँ। अब मिथिल मार्श जो है, इनकी शादी के कारण, ये मैरिज के कारण ये अवेलेबल नहीं रहेंगे। काफ़ी हाई सिलेक्शन प्लेयर हैं लेकिन ये नहीं खेलने वाले। यहाँ पे पटेल हैं, जेसन होल्डर हैं और अश्विन है। ठीक है, फर्स्ट बॉलिंग पे होल्डर एक अच्छे साबित होंगे, सेकंड बॉलिंग आएगी तो आप इन्हें ड्रॉप भी कर सकते हैं। उन, उनकी जगह आपको बता दूं बैट्समैन के पृथ्वी शाह हो गए, रसो एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। फर्स्ट बैटिंग लिए यदि जो होल्डर आते हैं तो सेकंड बॉलिंग के लिए इतने अच्छे साबित नहीं होंगे। फर्स्ट बॉलिंग पे ट्रम्प्स कार्ड रहेंगे क्योंकि डेथ में बॉलिंग करने आएंगे। ठीक है, नॉर्टजिया है, फर्स्ट बॉलिंग में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ में बॉलिंग करने आएंगे और विकेट टेकर बॉलर हैं। ट्रेंट बोल्ट डेथ में बॉलिंग करने आएंगे, फर्स्ट बॉलिंग के लिए बहुत ही अच्छे हैं। कुलदीप यादव सेकंड बॉलिंग हो या फर्स्ट बॉलिंग हो आप ट्राई कर सकते हैं। युजवेंद्र चहल भी हैं, सेकंड बॉलिंग के लिए आप इन्हें ग्रैंड लीग पे कैप्टन वाइस कैप्टन, और वैसे ही कुलदीप यादव भी ग्रैंड लीग पे आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसी हमारी फर्स्ट टीम बन गई है, आप देख सकते हो ये मेरी फर्स्ट टीम है। ठीक है, टीम टू ये रहेगी, जब राजस्थान फर्स्ट बैटिंग करने आएगी तो कैप्टन हमारे Buttler, vice captain Yuzvendra Chahal रहने वाले हैं। थर्ड टीम आपको बता दूं डेविड वार्नर, जैसे कि हमने बताया कि एक बैटिंग पिच है तो हमने बैट्समैन को ज़्यादा लेके चले हैं, तो David Warner captain, vice captain Sanju Samson, क्योंकि संजू सैमसन का जो एवरेज स्कोर है दोनों टीमों का, ये संजू सैमसन का एवरेज स्कोर जो हेड टू हेड का है वो 32 का है, और वहीं पे बात कर ले बटलर का तो बटलर का 28 का एवरेज है। तो ये देख के टीम बनाइएगा। ठीक है, यहाँ पे मैंने किया है कि होल्डर की भी बैटिंग आएगी, आर आर अश्विन जो रहेंगे तो वो भी फर्स्ट बैटिंग हो या बैटिंग से भी कुछ रन बना सकते हैं, एक आध विकेट लेके जा सकते हैं। तो वह इस टीम के साथ आप काफ़ी कंपेयर बना सकते हैं। एक हाई स्कोरिंग मैच होने वाला है, हाई स्कोरिंग ग्राउंड है। ठीक है, स्पिनर को अच्छी हेल्प मिलती है देखा जाए फास्ट बॉलर की अपेक्षा, तो एक अच्छा वेन्यू रहेगा, हाई स्कोरिंग मैच रहेगा। आप जरूर यहाँ से अच्छी टीम बना के ग्रैंड लीग विन कर सकते हैं। आप यहाँ से ड्रीम इलेवन पे सिर्फ ग्रैंड लीग खेलिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही फोर्टी नाइन रुपीज़ में जो है आप दो करोड़ रुपए विन कर सकते हैं। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारा Telegram channel लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, जाके सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.